वो उनके होचे से, ठीक है आए गई दुआएं वो तो नहीं जो तीन, साथ बार, मैं सबसे ज़्यादा साथ बार का मैंने बढ़ा है, तादा, साथ या दस बार एक लिवायत में आता है, एक दुआ का सवालागवार जो है, आयत करीमा की मजलिस अल्लाहू समद की मजलिस ये भी मैंने पहले नहीं सुनाओ लेगिन आप बहुत समद सुनें आरा, ल्लाहू समद की मजलिस आप खुलो, ल्लाहू आहद की मजलिस भी शाइच शुरू हो जाएंगी पिर अल्हंद ल्या रभ्ला रालमीन की मजलिस हो जाएंगी उसके बाद बिस्मिल्ला का खुरान बिमार होने पर उल्ठा खुरान उल्ठा खुरान बलता आप बलेंगे कैसा पढ़ते हैं उल्ठा बलता तो सुरे नास पहले पढ़ते हैं फिर सुरे फलक पढ़ते हैं फिर सुरे इखलास पढ़ते हैं ऐसा आते हैं बिस्मिल्ला का खुरान क्या है मालूँ आपको, हर आयत पर उंगली रखते हैं, बिस्मिल्ला रह्मान रहीं, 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 उसके बाद हर सूरत की पहली आयत पढ़ते ह मिल जिन्नती वर नास फिर इसका और ऐसा इस तरह से उल्टा बढ़ते हैं ये सब काम जो लोग करते हैं शिफा के लिए या फिर अल्ला के कुछ अस्मा और हुसना नाम और सिफत को तादाद में जो कि सुन्नत साबित नहीं बढ़ते हैं तो क्या ये सब चीजे दुरुस्त हैं बिमार होने के बाद और बिल्गुद और ओरते जमा के करती हैं तो क्या ये दुरुस्त हैं इसमें से कोई भी अमल दुरुस्त नहीं है और एक भी सुन्नत से थाबित नहीं है अब जब ये कहायत लोगता है रोई कुरान और अधिश की बाद, कुरान पढ़ रहे कल्मा पढ़ रहे और आप बढ़ रहे इसका सवाब नहीं मिलता कुरान और अधिश की दुआओं को जैसे बताया गया वैसे करना ही फायदे मन्जीज है आपको जो मैनिफेक्चरर होता है वो जिस चीज का जैसे इस्तिमाल सिकाता वैसा करने का ही फायदा है ठीक है वरना नहीं है समझ रहे हैं बात को, तब ही आफायदा उठा सकते हैं तो लहाजा रसुल आल्ला रसलों के जमाने में सहाबा बिमार हुए सहाबियात हुई कभी उन्होंने किया लाहुसमत की मजलिस, बिसमिल्ला का खुरान आयत करीमा की मजलिस और इसके अलावा लाहिला लाहिल्ला की मजलिस दुरुशरी किया क्या असल ये देखिए, वो सबसे नेक लोग थे वो सब जादीन को जानते थे बोलते तो सही है, लेकिन बात ने अपने अमल में उनसे आगे निकलने की चक्क्र मेरते हम लोग नहीं ना, तो लहाज़ा ये तमाम काम और आफात और बिदात में हैं इसके करने का सवाब तो नहीं उल्ठा आज़ाब जरूर मिलेंगा तो लहाज़ा ये सुनने से साबित नहीं आप साबिश शुदा दौाओं के तरु जाएए इन्शाल लजीज ये कम भी है कम वक्त में होती है बाबरकत है और चुकि ये सही अमल यही है इसी का फाइदा होगा वरना दूसरी तो का फाइदा नहीं होता है